इम्यूनिटी होगी बूस्ट, चाहे हो वो पाँच साल का, चाहे हो पचास साल का। सच में फ्रेंड्स, ये बहुत immunity boost आपका पाउडर बन के रेडी होगा। और hello everyone, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ। इस दिवाली आप लोग सभी अपने होम टाउन, अपने घर वापस दिवाली सेलिब्रेट करने के लिए जाएंगे, तो इस तरह बनाइए और दिवाली enjoy कीजिए। आप इस रेसिपी इसको बनाएंगे ना तो आप आ, करते हैं पूरे विंटर्स में क्या आप इसको काफ़ी काफ़ी टाइम तक इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे ना फुल क्रीम दूध यूज़ किया। आप कोई भी ब्रांड का दूध ले लीजिए, क्योंकि मैं दिल्ली में रहती हूँ तो क्या कहते हैं वो चीज़ अवेलेबल नहीं है जो मैं अभी मैं आपको बताऊंगी कि इसके लिए क्या चीज़ की ज़रूरत होती है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। देखिए मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी ही मिल्क लिया है, कहते हैं ज़्यादा नहीं लूँगी, बस मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह बनाते हैं। देखिए मैंने एक स्पैचुला ले लिया, बस इसको तले पे नहीं लगने देना, गैस बिल्कुल सिम रखनी है और इसको घुमाते रहना है। फ्रेंड्स, अगर आप अपने होम टाउन वगैरह में जा रहे हैं और वहाँ पे गाय का दूध अवेलेबल है, और वो भी आफ्टर जब उनका बेबी होता है और जो येलो कलर का जो पहला है या दूसरा कोई भी मिल्क हो जो वो अवेलेबल है, अगर पहला है तो आ, बहुत बढ़िया बात है, और नहीं है तो आप कोई भी आप दूध ले लीजिए, क्योंकि वो तो प्योर ही दूध है। और पहला और दूसरा कोई भी दूध मिले आपको तो वो ले लीजिए। और इस तरह उस दूध को ना आप गैस, और अगर भैंस का भी आपको मिलता है तो आप वो भी ले लीजिए। देखिए इस तरह गैस से मैं उसको चलाते रहिए, तले पे नहीं लगने दीजिए, मलाई मत बनने दीजिए, उसको इसी स्पैचुला से ना घुमाते हुए उसी के अंदर ऐड ऑन करते रहिए, जो कि दूध बस तले पे नहीं लगे, आपको इस तरह घुमाना है। फ्रेंड्स, मैं ये अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ, ये इतना immunity boost आपका पाउडर बन के रेडी होगा ना, क्योंकि जब मेरा बेटा छोटा था ना तो उसकी इम्यूनिटी बहुत वीक थी, तो मुझे एक डॉक्टर ने जो सजेस्ट किया था कि आप, मैंने तो कैम तब मुझे नहीं पता था, मैंने तो उस टाइम केमिस्ट से एक पाउडर आता था, वो भी मुझे उस डॉक्टर ने ही बताया कि ये ये जो milk powder है, ये जो पाउडर है, ये गाय के ही जो फर्स्ट जो आ, मिल्क निकलता है उससे सुखा के बनाया जाता है, और इतनी immunity boost होती है इस पाउडर में। तो उसमें तो केमिकल है फ्रेंड्स, वो पूरे साल दो साल
तक बेचना है उन्हें तो।
वो बहुत छोटा होता था, वो जल्द ही एक दो महीने में ख़त्म हो जाता था, मुझे दोबारा इसको परचेज़ करना पड़ता था और कॉस्टली भी होता था। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप अपने होम टाउन वगैरह में जा रहे हैं और इस तरह गाय का दूध आपको अगर अवेलेबल है, नहीं है तो फ्रेंड्स कोई बात नहीं, आप कोई भी, क्योंकि गाय का दूध बहुत प्योर होता है, आप भैंस का दूध ले लीजिए, कोई भी दूध ले लीजिए, आप उस दूध को, मैं तो यहाँ पे बस फुल क्रीम मिल्क से ही बना रही हूँ। देखिए कुछ अगर वो नहीं तो कुछ ही सही, वो नहीं है तो मैंने इसी मिल्क से इस पाउडर को रेडी किया है।
फ्रेंड्स, ये देखिए कितना घट के कितना सॉफ्ट हो गया है। और इतनी immunity boost powder है ना ये आपका आपका ये एक आ, मैं आपको बताती हूँ ये आपके कितने काम आता है, कितने काम आएगा। अगर आप इसको बना के रख लेंगे, immunity boost powder तो है ही ये। और वो पाउडर इतना कॉस्टली आता था फ्रेंड्स, उसको छोटी सी स्पून ही मुझे आ, मिल्क में ऐड करनी होती थी, क्योंकि उसकी क्वांटिटी ही उतनी यूज़ यूज़ होती थी, क्योंकि बहुत पावरफुल पाउडर है। बहुत अच्छी जो बच्चे वीक होते हैं, जो जल्दी जल्दी क्या कहते हैं बीमारियां कैच कर लेते हैं, या बड़े बूढ़े हैं जो बहुत वीक हो जाते हैं, उनके लिए ये बहुत कारगर रेसिपी साबित होगी फ्रेंड्स। इसको बनाइएगा। ये देखिए दूध कितना गाढ़ा हो चुका है, बस आपको इसको तले नहीं लगने देना। ये देखिए आधा किलो मिल्क था और साइडों से पूरी मलाई वगैरह सब कुछ निकालते रहिए और इसी के अंदर ऐड ऑन करते रहिए। ये देखिए कहीं भी मलाई नहीं लगी हुई, बस मैं निकालते इसको इसको इसके अंदर ऐड ही करते जा रही हूँ। और ये गाढ़ा हो गाढ़ा होने लगे, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है फ्रेंड्स। ये देखिए गाढ़ा होने के बाद आप इसको देखेंगे ना, ये एक सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा। जो मार्केट में वो पाउडर अवेलेबल होता है उसमें तो केमिकल होता है, वो साल दो साल आराम से चल जाता है, आ, क्योंकि उन लोगों को आ, इतना टाइम उनको सेल करना होता है वो चीज़। लेकिन ये हमारे घर की बनी हुई चीज़ है, हमने इसमें कोई केमिकल का यूज़ नहीं कर, करेंगे। आ, तो आप इसको डेढ़ दो महीने तक इसको स्टोर करके अपने किसी भी आप जैसे उसमें मिल्क में आप ऐड करके डाल सकते हैं। ये देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है इसको। इसी तरह आपको इसको गाढ़ा करना है। मैंने बस थोड़े से दूध से आपको बना के दिखाया है फ्रेंड्स। आ, अगर आप अपने आसपास कहीं भी आपको ये चीज़ मिल्क, अगर वो वाला मिल्क मिल जाए, अगर पहला मिल्क मिल जाए, आ, बहुत बढ़िया बात है। नहीं मिलता है फ्रेंड्स, आप गाय का कोई भी दूध से इसको बनाइए, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा पावर होती है। तो गाय के अगर वो नहीं मिली तो कम से कम गाय का दूध या भैंस का कोई भी दूध से आप इसको बनाइए। ज़्यादा नहीं तो कम ही इसको आपको पावर इम्यूनिटी आपकी बूस्ट होगी इससे। और वो वाला मिल्क मिलता है तो बहुत बढ़िया बात है फ्रेंड्स, क्योंकि उसी को उसी का पाउडर बना के सुखा के दुकानों पे बेचा जाता है। आप इसको इस तरह बनाइए। देखिए मैंने घर के ही मिल्क से इसको बना के आपको दिखा रही हूँ, जो मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ। ये देखिए बस मैंने साइडों से इसको निकालते हुए मेरा ये देखिए दूध बिल्कुल सूख चुका है, बिल्कुल थिक हो चुका है दूध। हर जगह से मैं इसको निकाल के इसको सेंटर में लाती रहूँगी और नीचे से भी इसको घुमाते रहिए कि नीचे ना तले पे लग जाए। ये देखिए कुछ इस तरह का इसका बन जाएगा और ये धीरे धीरे ना ये अपने आप सूखने लग जाएगा। आ, ये बिल्कुल रेडी हो गया है।
बिल्कुल सूख, ये धीरे आप थोड़ी देर इसको और रखेंगे, ये बिल्कुल सूख जाएगा। और देखिए मैं घुमाते हुए ना इसको बस छोड़िएगा मत, आप इसको छोड़ देंगे तो ये जल जाएगा। हमें वही नहीं करना, जलाना नहीं है। साइडों से निकालते रहिए, इसका एक थिक पेस्ट सा बन जाएगा और धीरे धीरे ये एक उसमें फॉर्म में आ जाएगा, आपके सॉलिड से फॉर्म में आ जाएगा। ये देखिए इस तरह बन के रेडी हो जाएगा। और इसको आप थोड़ा सा और सुखा लेंगे ना, अगर धूप अगर में थोड़ा और सुखा लीजिए तो ये बिल्कुल पाउडर सा बन जाएगा। मैंने देखिए मिक्सी में चलाकर हल्का सा इसको चलाया जो कि ये एक साथ हो जाए। वैसे भी बहुत सॉफ्ट दूध का बस सुखा के ही हुआ था, बहुत सॉफ्ट है, तो वो हल्का सा चलाने में ही एकदम एक सार हो गया। मैं इसको किसी प्लेट में इसको निकाल लिया है फ्रेंड्स। ये आपका, इसको आप इकट्ठा करके किसी कंटेनर में रख लीजिए, ये आपका खोया बन के भी रेडी है। आपके विंटर्स में गाजर के हलवे के लिए आपको बाहर से परचेज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। देखिए आप इसको गाजर के हलवे में यूज़ कर सकते हैं। मैंने देखिए यहाँ पे इसमें शुगर ऐड कर ली थी, जो मैंने घर पे ही ग्राइंड कर ली थी चीनी को कहते हैं। आ, मैंने यहाँ पे देखिए दो स्पून मैंने यहाँ पे शुगर ऐड कर ली है और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं फ्रेंड्स।
प्लीज़ जिसने चैनल पे पहली बार विज़िट किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिए।
देखिए जिसके पास वो वाला दूध अवेलेबल है आप उससे बनाइए, नहीं है तो आप नॉर्मल जो आपके पास घर में दूध है आता है आप उससे बनाइए। बहुत immunity boost powder बन के रेडी होता है फ्रेंड्स। और मैंने इसकी कुछ और इसको किसी और चीज़ में यूज़ किया था, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। ये देखिए कितना immunity boost powder बन के रेडी हुआ है। इसमें शुगर ऐड कर ली तो बच्चे तो इसको वैसे ही इंजॉय करके खा लेंगे। कहते हैं इसकी आप बॉल्स बना के रेडी कर लीजिए या उनकी milk powder में, मिल्क में ऐड कर लीजिए। बहुत टेस्टी बन के रेडी हुआ था। और घर पे देखिए आप आ, सिर्फ एक मिल्क से ही हम कितना immunity boost powder बना के रेडी कर सकते हैं, जो मार्केट में इतना महंगा परचेस करना पड़ता है। पहले मुझे नहीं पता था।
मिल्क को आपको शुरू से लेके एंड तक गैस कम करके ही पकाना है।
आपको गाय का अगर वो दूध, पहला दूध मिलता है या गाय का नॉर्मल, अगर आप गाय के दूध से भी बना लीजिए फ्रेंड्स, अगर ज़रूरी नहीं है वही दूध आपको चाहिए। अब अगर वो दूध है तो बहुत औसम है, नहीं है तो आप नॉर्मल जो गाय का या भैंस का कोई भी आप दूध ले लीजिए, आप उससे बना लीजिए। वो दूध थोड़ा बहुत गाढ़ा होता है। Thank you very much watching this video. Please like, share and subscribe my channel.